नमस्कार दोस्तों, UPVC Windows training video series में आज हम आपको sash formula निकालना और उसमें करेक्शन करना बताएंगे। तो सामने ये जो टू Track विंडो है, है ना, और ये टू Track विंडो का सैस का साइज़ निकालना। तो एक पहले हमने वीडियो बनाया था जो हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसमें हमने इसमें देखिए छः एम एम ओवरलैप के साथ इसका सैस का साइज़ निकालना बताया था। तो उसमें ना कई टाइप के कमेंट थे और इसलिए हमने कहा थोड़ी क्लैरिटी कर देते हैं, क्योंकि देखो पहली क्लैरिटी ये होती है, जैसे अगर आपको याद हो हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है वो वीडियो, तो हमने ये 1220 बाय 1380 की साइज़ बोला था। तो 1220 इसकी विड्थ थी और हाइट थी 1380। तो जब भी हम ये लिखते हैं ना तो हम ये मान के चलते हैं कि इसमें वेल्डिंग जुड़ा हुआ है, मतलब जो आप बाहर से साइज़ लेने गए थे उसमें आपने छः छः एम एम वेल्डिंग के जोड़े हुए हैं, और तो बाहर से आप जो लेके आए थे वो 1214 बाय 1374 था। तो जब छः छः एम एम वेल्डिंग के लिए, जो कि वेल्डिंग खाने के बाद ये छोटी हो जाएगी तो इसी साइज़ की आएगी, तो फिट लगेगी। तो बारह सौ बाई बीस बाई तेरह सौ अस्सी। तो ये वीडियो हम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि कई लोग ना देखो सीधे तो फार्मूले मांगते हैं और कई बार ऐसे कमेंट आते हैं कि साइज़ गलत है, हैं, और तो हमने कहा इसमें क्लैरिटी दे देते हैं कि भाई हम ये आपको समझाने के लिए बनाते हैं, उसके बाद आप किसी भी प्रोफाइल में उसको चेंज कर पाएंगे। अगर आपको फार्मूला याद हो तो ये देखिए हमने इसमें ऐसे लिखा था, विंडो साइज में overlap size overlap into two जोड़ें और फ्रेम इंटू टू को माइनस करें, तो ये फार्मूला आपका सेम रहेगा। और ओवरलैप छः एम एम लेना है कि दस एम एम लेना है या आठ एम एम लेना है, आपके हार्डवेयर पर डिपेंड करता है। आप इस तरह के कमेंट लिख सकते हैं कि हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो वो हम अपने हिसाब से बताएंगे। क्योंकि देखिए हम हमेशा, हमने जो इसमें आपकी प्रोफाइल ली थी ना, आ, ये जो फ्रेम था ये वैसे थ्री Track की खिड़की है तो 52 एम एम का फ्रेम लिया था। तो हमने हमेशा आपको फार्मूला इसलिए बताया है कि जेनरिक होके आप कोई भी बना पाएँ, तो इसीलिए ही ये क्लैरिटी हम दे रहे हैं। तो 1220 आप ये वेल्डिंग साइज जोड़ने के बाद थे, 1380 था। ओवरलैप अगर आप इसमें आठ आठ एम एम का लेंगे तो ये सोलह सोलह हो जाएगा इसी फॉर्मूले में। और जो आपका फ्रेम का साइज है इंटू टू करके, तो इसमें एक ही हमको गलती समझ में आई थी जो कि हमसे मिस हुआ था, वो भी हमने डिस्क्रिप्शन में हम हमेशा ठीक करके रखते हैं, और वो हम इसलिए छोड़ देते हैं कि बंदा अगर क्लियर होगा तो डिस्क्रिप्शन देखेगा। और वो तीन एम एम का गैप था, क्योंकि ये हमने हाइट में बोला था, हाइट तो सीधा सीधा निकल जाएगी। 1380 में से ओवरलैप इंटू टू प्लस बारह करेंगे माइनस एक सौ चार, तो हाइट आएगी 1288। और इसमें वेल्डिंग का जुड़ा हुआ है, मतलब जब ये बन के आएगा ना सैस तो छः एम एम कम होगा, तो जो आप सैस की कटिंग करेंगे वो 1288 की हाइट होगा। और ये जो हमने बोला था आपको विड्थ निकालने के लिए कि ओवरलैप साइज से लेके एक लंबा सैस यहाँ तक आप मानेंगे जो कि ओवरलैप से फिट आएगा, उसका Midpoint लेंगे। Midpoint में जो ये सैस की विड्थ है उसका हाफ जोड़ेंगे। तो उसमें हमने ये मिस किया था, ये जो वेल्डिंग यहाँ पे दो जगह वेल्डिंग होगी तो ये तीन एम एम वेल्डिंग का और जोड़ना था, तो सिर्फ तीन एम एम का गैप आएगा आपका। तो ये 1220 प्लस 12 माइनस एक सौ चार, ग्यारह सौ अट्ठाईस डिवाइडेड बाई टू, 564 में अगर 67 साइज़ का साइज़ है उसका 2 किया तो 33 आया। ये आप 34 भी ले सकते हैं क्योंकि 33.5 आएगा। तो 597 जो आया उसमें तीन एम एम वेल्डिंग का गैप आप और जोड़ेंगे। बल्कि उस वीडियो में हमने बोला था कि वेल्डिंग की कंसिडरेशन अलग से करना, पर कई लोगों को सीधा फार्मूला और सीधा गलतियां होती हैं, तो हमने कहा उन्हें भी क्लैरिटी दे दें कि भाई या तो कमेंट में ही आप हेल्प कर दें सबकी, पर हम लोग भी इस टाइप की वीडियो दे के और क्लैरिटी देंगे। बट इसके बाद भी हम ये कहेंगे कि ये चीज़ें सिर्फ आइडिया के लिए ही रखें हैं, आप धीरे धीरे काम को सीखेंगे क्योंकि आपको कहीं पे भी बिल्कुल सेम चीज़ नहीं मिलेगी। अगर आप विंडो फिट बना के भी जाएंगे तो भी आपको लगेगा कि कहीं ना कहीं आपको पैकर्स का यूज़ करना पड़ रहा है। तो इस फॉर्मूले में 597 प्लस 3 तो 600 इंटू 1288 ये इसका साइज़ हो जाएगा, जबकि 6 एम एम ओवरलैप है। तो अब आपसे क्वेश्चन है कि 8 एम एम ओवरलैप से क्या साइज़ होगा, आप कमेंट कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।